हमारा किसान भाईयों की नमस्कार सबको यह जो है अपना खेती माय में काम करने के लिए यह मेशिन बना गया है खुद बना गया है अपना घर में अपना ताकत से अपना दिमाग से बना गया इंजन है यह जो बेल के बेल से नई होने के काम यह इंजन से कर सकते है यह पूरान बैल से कही होता है यह बैल के बाद यह चालू होता है ही यह इंजन एक कर का इंजन यह यह इंजन परेचन का है इसको बेंड़ से काम करती है इसे तो ज्यादा क्या होते है अपना बेल से जो होता है यह इसी से होता लेकिन जो कोई किसानों स्टार्ट यह इंजन अपना बेल से जो काम करती है यह एस्टी सेम काम करती है यह ब्लेड के इलावा अपन वो गुटका वो भी पूरा घास निकालने के लिए ऐसा एंगिलर ब्लेड रहते ना उससे भी एंगिलर इस पर सकते हैं और यह वाला पूरा अज़ेस्ट्मेंट के हैं निचे ऊपर अपना वहल कितना डिप जाती वेसे यह इतना बन जाता यह इसा लिक न थरह के लिए इनुसलोड करalten करते ृत तो अपना घास पहली कल्टिवेशन पहली अपन जो खेत को घास निकाल के लिए वो काम करता है लेकिन इंटर कल्टिवेशन मतलब अपना क्या बोलते हैं दूदी में काटन में चिली में जो करना यह की बार आशान होता है बाद में यह प्लैंट पर प्लैंट बुले तो कॉस्त मैलेच को सब्सक्राइब करों कर अब पान टोज ने के लिए इस्तामान कर सकते हम जो क्या करें अभी पानी अपना बोर वेल से निकाल रहे ना अभी क्या करें उसके पहले ने पुली ने पुली लगाया फुली लगाके यह फोर पाइंट-प एच्प एंजने जो कम से कम 5 hp का इंजने यह जो एक लिटर दो घंटा दो घंटा भी आता यह घंटे के ऊपर आता यह घंटे के ऊपर डेड़ घंटा भी आता लेकिन मैलेज भी अच्छा है स्पीड भी जय्यादरे ती है स्पीर रही होता है लिकिन पुराना यह मोडल जो है यह पुराना आपन फ यह से कैसा करते बढ़ मुझे पूरा करते हैं जो पना बला ले खुद बना ले मेट्रियल को पूरा वील्स को इंजन को इंजन का दाम ये पूरा देख ले तो ये जो बनाए 40-35,000 में बन गया